मेरा नाम है सुफियान और आप दिख रहे हैं सुफियान टेकिनालिजी तो दोस्तो इस वीडियो में आपको ओपो के find x2 ए स्मार्टफोन ओपो find x2 प्रो के official specs बताने वाला हूं ये दोस्तो कब इंडिया में लॉंच होगा इसकी प्राइजिंग क्या होने वाली है ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो दोस्तो इस वीडियो को सुरू करने से पहले मैंने अल्रेडी OPPO Find X2 के उपर एक वीडियो बना चुका हूँ उपर कार्ड में सोव हो रहा होगा आप जाके इसको देख लिजे तो फिर दोस्तो हम लोग जल्दी से इस वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले टाइप मिलेगा OLED और यह दोस्तो एक bezel-less डिस्प्ले होने वाला है दोस्तो यहाँ पर आपको छोटा सा पंचोल देखने को मिलेगा side corner में जो दोस्तो बहुत ही छोटा होगा तो दोस्तो चलिए बात कर लेते है screen to body ratio के बारे में तो 93.1% आपको screen देखने को मिल रहा है वहीं दोस्तो बात कर ले pixel density के बारे में तो 519 ppi देखने को मिल रहा है जो दोस्तो बहुत ही ज़्यादा है यह दोस्तो 519 ppi के साथ आ रहा है तो दोस्तो यह बहुत ही अच्छा screen होने वाला है और वहीं बात कर लें दोस्तो screen protection के बारे में तो corning का gorilla glass version 6 देखने को मिल रहा है जो again बहुत ही अच्छा protection आपको provide कर देगा और सबसे latest है दोस्तो यह corning का gorilla glass तो दोस्तो चलिए बात कर लेते screen to body ratio आपको कितना reality में देखने को मिल रहा है 93.1% तो brand बोल रहा है लेकिन दोस्तो आपको reality में 88.18% screen देखने को मिल रहा है यह दोस्तो पॉपलेटरी बढ़ाने के लिए जो ads जो होते है न उसमें दोस्तो आपको बस खली दिखाने के लिए कि हम लोग इतने percent screen दे रहे हैं लेकिन दोस्तो reality में आप count करेंगे तो आपको थोड़ा सा कम मिलता है देखने को यह advertisement का एक तरीका होता है और वहीं दोस्तो बात कर लें screen size के बारे में तो 6.7 inches का आपको screen देखने को मिलेगा और screen resolution होगा आपको 1440 x 3168 pixels अगेन दोस्तो यह बहुत ही ज़्यादा screen resolution है तो दोस्तो अभी तक आप समझ चुके होगे कि जो screen होगा वो बहुत ही अच्छा होने वाला है आपको OLED screen मिलेगा आपको बहुत अच्छे colors दिखने को मिलेंगे resolution भी बहुत ज़्यादा high होने वाला है और screen PPI भी बहुत ही ज़्यादा है तो दोस्तो अगेन मैं बता दू यह screen इसकी सबसे अच्छी होने वाली है बहुत ही अच्छी screen यह provide कर रहे है तो दोस्तो चलिए बात कर लेते है RAM variants के बारे में तो यहाँ पर अभी तक पता चारा है 6128, 8256 और 10512 GB यानि कि दोस्तो आपको 10 GB RAM वाला variant भी देखने को मिलेगा और internal storage उसकी 512 GB तक की होगी तो दोस्तो अभी तक तो 3 variant confirm हुए है और दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आप micro HD card लगा सकते हैं की नहीं लगा सकते हैं जी नहीं आप दोस्तो यहाँ पर micro HD card नहीं लगा सकते हैं आपको dual nano sim देखने को मिलेंगे तो दोस्तो इसमें थोट disappointing लगा लेकिन वहीं देखें दोस्तो आपको storage बहुत अच्छी मिल रही है 128 GB मिल रहा है 256 मिल रहा है और 512 GB वाला मिल रहा है variant तो दोस्तो आपको micro HD card की जरूरत नहीं पड़ेगी तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं कैमरास के बारे में जो दोस्तो बहुत ही ज़्यादा है आपको बहुत अच्छा image resolution देखिने को मिलेगा और इस smartphone से आप जब photos क्लिक करेंगे तो आपको बहुत अच्छा image प्रोवाइट कर देगा यह smartphone वैसे भी दोस्तो ओपो के cameras ही main highlighting feature होते हैं और उसके cameras बहुत अच्छे होते हैं तो दोस्तो आपको बहुत अच्छे cameras भी मिलेंगे और दोस्तो आपको बहुत अच्छे megapixels की जरुवत नहीं पड़ेगी क्योंकि दोस्तो यह sensors का खेल होता है sensors जितने अच्छे images देखने को मिलेंगे और image resolution जितना अच्छा होगा उतना अच्छा आपको photos देखने को मिलेंगे उतने clear photos आपको देखने को मिलेंगे तो दोस्तो यह तो होगे extra ग्यान तो दोस्तो चलिए बात कर लेते है video recording modes के बारे में जो दोस्तो super vogue charger टुपाइट जिरो को support करता है यानिपि यह vogue charger version 2.0 को support करता है और 65 watt के charger को support करता हयानिकि 65 watt का juoke charger है यानिकि 65 watt काibilidadAR जो ये उसको support करता ये जो आपके 40% battery को 10 मिनिट में चार्ज कर देगा जो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्जर है और दोस्तों यह आपको इन बॉक्स देखने को मिलेगा जो 65 वैट का चार्जर है तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हम लोग ग्लूतूथ वर्जन के बारे में तो वर्जन 5.1 देखने को मिलेगा तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हम लोग प्राफारमीन्स के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर आपको चिपसेט मिलेगा Qualcomm Snapdragon 865 जो दोस्तों Character flexi processor है यह दोस्तो 5G modem के साथ आता है तो दोस्तो यह 5G processor है तो दोस्तो यह processor जिस smart phone में होता है वो 5G smartphone होता है तो दोस्तो चलिए बात कर लेते graphics के बारे में तो adreno का 650 देखिने को मिल रहा है trio core cryo 585 plus 1.8 gigahertz quad core cryo 585 पर ये based है तो दोस्तों अगर performance की बात कर ले तो दोस्तों आपको performance तो बहुत अच्छी मिलेगी क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको flexi processor देखेने को मिल रहा है तो performance के बारे में कोई डाउट नहीं आपको कोई भी game हो गया चाहिए PUBG, COD, Fortnite आप सभी games को high settings पे बिना किसी lag बिना किसी glitch के आराउट से खेल पाएंगे और performance आपको तो इतनी अच्छी मिलने वाले ही कि दोस्तों आप मत पूछिए तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं इसके architecture के बारे में तो 64-bit का ये processor है तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर main cameras के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर आपको triple camera setup देखने को मिलेगा जी हाँ दोस्तों यहाँ पर आपको caught camera setup देखने को नहीं मिल रहा है आपको यहाँ पर triple camera setup देखने को मिलेगा क्योंकि दोस्तो OLED Screen है तो आपको इन डिस्प्ले वाला जो स्कैनर होगा फिंगर्पिट स्कैनर वो बहुत अच्छा देखने को मिलेगा और वो ज्यादा सिक्योर होता है जो OLED Украї जो OLED स्क्रीन में इन डिस्प्ले वाला फिंगर्पिट स्कैनर होता है और दोस्तो light sensor, proximetry sensor, accelerometer, borometer और gyroscope ये सब तो आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे तो दोस्तो चलिए बात करें तो इसके price और availability के बारे में तो दोस्तो इसका जो price होगा न वो 74,890 रूपीज करीबन दोस्तो आपको ये 75,000 रुपए का पड़ेगा क्योंकि 75,000 रुपए में Apple के phone ले सकते हैं, Samsung Galaxy S9 series ले सकते हैं और OnePlus 7 series ले सकते हैं, OnePlus 7T series ले सकते हैं तो दोस्तो इतने अच्छे-च्छे smartphone आपको मिल जाएंगे इस price में तो आप दोस्तो इसी smartphone को क्यो purchase करेंगे तो दोस्तो इसके price tagline में जो आपको smartphone देखने को मिलेंगे ना तो इससे 10 गुना अच्छे features प्रोवाइट कर रहे हैं थोड़े से कम price में तो दोस्तो आप इसको purchase बिल्कुल भी भूल के मत करिएगा मैं दोस्तो आपको बस specs बता दिया तो दोस्तो बाकी आपका है दोस्तो आपको purchase करना के नहीं करना यह आपपे depend करता है मैं अपने opinions बता दिया हूँ अगर आपको अपने opinions share करने मेरे से तो नीचे comment करके आप मेरे को बता सकते हैं और दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आए ना यार तो इसको like जरूर कर देना और अगर चैनल पे नहीं आया हो तो चैनल को subscribe भी कर दो और site के बल आइकन को भी दबा दो तो मैं मिलता हूँ सभी से अगले और एक नई वीडियो में हमेज़ अपने ख्यांडर को खुच रहो चलो बाए JUST DO IT IF YOU'RE TIRED OF STARTING OVER STOP GIVING UP